Hello students, way part first, paper first, भारती दर्शन इस से पूर्व के लेक्चर में हमने चारवाग दर्शन के सामाने परीचे और उसकी प्रमाण मिमान साप पर चर्चा की थी आज हम बात करेंगे चारवाग दर्शन के तत्व मिमान सा या चारवाग दर्शन के तत्व समंदी विचार चारवाग जड़ को ही एक मत्र तत्व के रुप में स्विकार करता है इसलिए उसके जडवादी दर्शन कहा जाता है विश्व के मूल तत्व के समंद में चारवाग का मत्र उसके प्रमाण समंदी विचारों पर आधारित है चारवाग प्रत्यक्ष को ही एक मत्र प्रमाण मानता है इसलिए वह केवल उनी वस्तों के अस्तित्व को स्विकार करता है जिनका प्रत्यक्ष हो सकता है इश्वार आत्मा स्वार्ग आधी विश्यों का अस्तित्व चारवाग तर्शन स्विकार नहीं करता है क्योंकि हमें इनका प्रत्यक्ष नहीं होता है चारवाग के अनुसार हमें केवल जड़ द्रव्यों का प्रत्यक्ष होता है अत्य केवल उनी को मान सकते हैं इस प्रकार चारवाग जड़वाद का प्रतिपादन करते हैं उनके मत्त के अनुसार जड़ ही एक मात्र तत्व है चारवाग तर्शन जगत के सम्मंद में कहता है कि जो संसार या जगत है वो चार महा भूतों से मिलकर बना है जड़ जगत के निर्माण के सम्मंद में अन्य भारती दार्शनी को कमत है कि आकाश, वायू, अगनी, जल तत्था प्रत्वी इन पंच पूतों से ये जगत निर्मित है किन्तु चारवाग आकाश के अस्तितु को नहीं मानते है क्योंकि इसका ज्ञान अनुमान के द्वारा होता है, प्रत्यक्ष के द्वारा नहीं आता है चारवाग के नुसार संसार चार प्रत्यक्ष पूतों से निर्मित है इन तत्वों से केवल निर्जी उपदार्थों की उत्पत्ती नहीं हुए बलकि सजी उद्रयावी इनी से उत्पन हुए है चारवाग दर्शन आत्मा के स्थित्व को भी स्विकार नहीं करता है क्योंकि वो क्यों प्रतेक्ष को एक मतरपर मानता है और उसके नुसार कोई आत्मा का हमें प्रतेक्ष नहीं होता चारवा के नुसार प्रतेक्ष इकमत प्रमाने प्रतेक्ष दो प्रकार के हो सकते हैं बाहे तदा मानस मानस प्रतेक्ष के दुआरा मांतरिक भाहों का ज्यान प्राप्त करते हैं इस तरह अंतरिक भावों के ज्ञान से चेतना का भी प्रत्यक्ष होता है चेतना पाहे जड़ द्रव्यों में नहीं पाया जाता तो क्या हम नहीं कह सकते कि हमारे अंतरगत एक अबोतिक सकता है जिसे हम आत्मा कहते हैं जिसका गुण चेतना है चारवाग स्विकार करते हैं कि चेतना का ज्यान प्रत्यक्ष की द्वारा होता है किन्तु वे यह नहीं मानते कि चेतना किसी अभोतिक तत्व या आत्मा का गुण है आत्मा का तो कभी प्रत्यक्ष नहीं होता जड़ ततों से बने जो हमारे शरीर है कि और उन्ही का प्रतेक्ष होता है चेतना हमारे शरीर के अंतरगत है इसलिए चेतना को शरीर का ही गुण मानना चाहिए चेतना को शरीर चेतन शरीर को ही आत्मा कहना चाहिए इसलिए चारवा कहते हैं कि चेतनी विशिष्टो देह ऐ आत्मा अर्थ हाथ चेतना से युक्त जो देह है जो शरीर है वही आत्मा है आत्मा और शरीर के तादत में का ज्यान देनी का नुखों से भी प्रापत होता है जैसे मैं मोटा हूँ, मैं लंगडा हूँ, मैं अंदा हूँ यह वाक्य आत्मा और शरीर की एकता को प्रमाणित करते हैं यदि आत्मा शरीर से भिन्न हो तो इन वाक्तों का कोई अर्थ नहीं रह जाता यहां यह आक्षिक क्या जा सकता है कि चेतना का अस्तेतु तो किसी भी जड़ तत्व में नहीं पाया जाता और जब तत्वों में ही इसका भाव होगा तो उनके योग से बने वे शरीर में इसका प्रादुभाव कैसे हो सकता है चारवा किसका उत्तर देते हैं कि जड़ तत्वों कि सहियोग से किसी वस्तु का निर्मान होता है यह संभाव हो है कि तत्वों में यदि किसी गुण विशे का अभाव भी रहे तो उसकी उत्पत्ती उस निर्मित वस्तु में खूज सकती है उधारन के लिए जिसे पान, चुना, सुपारी में लाल रंग का अभाव होता है किन्तु इनको जब एक साथ चबाया जाता है तो उनमें लाल रंग कि उत्पत्ती हो जाती है एक ही वस्तु को भिन भिन परिसित्यों में रखने से भी उसमें नए नए गुणों का विर्भाव हो जाता है उधारन के लिए गुड में मादकता का अभाव है किन्तु गुड सड़ जाने पर वह मादक हो जाता है इसी प्रकार जड तत्तु का भी समिशन यदि एक विशेश ढग से हो तो शरीर की उत्पत्ती होती है और उसमें एक नए गुण चेतना का उद्य होता है शरीर से भिन आत्मा का कोई प्रमान नहीं है शरीर से भिन यदि आत्मकास्तित्व नहीं है तो उसके अमारी या नित्ते होने का भी प्रश्ण नहीं उट सकता मृत्यू के बाद शरीर नेश्ट हो जाता है और उसे ही जीवन का अंत समझना चाहिए पूरुजनम, भाशेजीवन, पुनर जनम, स्वारग नर्क ये सभी विश्वास निराधार हैं चारवा अक्ट इसवर के अस्तित्व को भी स्विकार नहीं करता उसके अनुसार आत्मा की तरः इसवर में विश्वास नहीं किया जा सकता क्योंकि इश्वर का प्रत्यक्ष नहीं होता जड़ ततों के मिश्ण से संसार के उत्पत्य हुई है इसके लिए किसी श्रिष्टा की कल्पना करना अनाउशक है यहाँ प्रश्ण हो सकता है कि क्या संसार की श्रिष्टी के लिए जड़ ततों का समिश्ण आप अपने आप हो जाता है किसी वी वस्तु के लिए उपादान कारण के साथ निम्मत कारण की भी आउशकता होती है चारवाक के नुसार चार भूत हैं वे केवल संसार के उपादान कारण है इसके अतरिक निमित कारण इश्वर की आउशकता होती है जो इन उपादान नो को लेकर इस विचीतर संसार के शुष्ष्टी करता है इसके उत्तर में चारवा कहते हैं कि जड़ ततों का स्वयम अपने आप में अपना सोभाव होता है अपने सोभाव के अनुसारी वे सयुकत होते हैं और उनके स्वत्र समिषण से संसार के उच्पति होती है इसके लिए किसी इश्वर की आउशकता नहीं है इसका कोई प्रमाण नहीं है कि जगत की स्रष्टी किसी उद्देश्य की पूर्टी के लिए हुई है अधिक युक्ति संगत यही है कि इस खुत्पत्ति जड़ ततों के आकस्मिक संयूग से हुई है अधा चारवाक इश्वर को नहीं मानते वे अनिश्वरवादी है चारवाक के रुसाड जड़ भूतों में अंतरनीत सुभाव से ही जगत खुत्त्ति हो जाती है इसलिए चारवाक का मत्षो भाववाद क्यलाता है संसार तो जड़ ततों का कस्मिक संयूग है चारवाक मत्प्रत्यक्षवाद भी का आ जा सकता है क्योंकि यह केवल प्रत्यक्षवस्तों के अस्तितों को ही मानता है अब चारवाक दर्शन का भारतिय दर्शन में योगदान की बात करें तो भारतिय दर्शन को चारवाक दर्शन ने हट वादी होने से बच जाया है जिसे दर्शन तथा दाशनिक सहित्ते सम्रद हुआ दर्शन में समिक्षात्मक प्रणाली का विकास भी चार्वाक दर्शन के कारणी हुआ चार्वाक ने ततकालिन अंद्विश्वासों के विरुध अवाज उठाई और सुखवादी होने के कारण चार्वाक को निंदिनिय मानना उचित नहीं क्योंकि प्रत्यक विक्ति किसी ना किसी रूप में सुख़ी काम ना करता है आता है इन सब बातों को देखते वे कहा जा सकता है कि चार्वाक दर्शन का भारती दर्शन में एक महत्यपूर्ण स्थान है धन्यवाद